मंगलवार तोपहर पुलिस के लिए बड़ा चुनोती पूंड रहा एक हत्या के शुक में पूश्टाज के लिए एक बड़े उद्योगपती को लेकर सिम्डूल थाने लाए गया सुत्रों से मिली जौनकारी के निसार उद्योगपती का नाम हेमंत नीमा है कुछ दिनों से ही इन्ही के घर पर एक ट्राइवर के बद पर नोकरी करने वाले एक नोकर दस मार्च से गायब था और नीमा द्वारा इसके सूचना पुलिस को नहीं दी गई थी पुलिस ने सीसी टीवी के अधार पर कुछ जौनकारी एकत्र की और मंगलवार तोपहर नीमा को उनके निवास स्थान से लेकर सिम्रोल थाने लाए गया सुत्रों बदाते हैं कि हेमंत नीमा के बालक के साथ लंबे समय से ड्राइवर को कृत्य कर रहा था और कई बार बालक द्वारा इसका विरोधर शुकराए गया लेकिन ड्राइवर प्रमोट मत कर उससे लगतार संबंद बनाता रहा इस घटना के जौनकारी बालक ने अपने पिता को दी जिसके बाद पिता हेमंत नीमा ने ड्राइवर को बल्ले से पीट-पीट कर हत्य कर दी और शुख को आठवर नो माज के दर्मयानी राज सिम्रोल के समय फेक दिया पुलिस अभी घटना में हेमंत नीमा की भूमिका की कोई अधिकरत चानकारी नहीं दे रही है लेकिन शंका के अधार पर सुत्रों की आधार पर इनका हाथ हो सकता है खुली के दिन सिम्रोल थाना शेत्र में एक अक्यात शव मिला था शव की हाला दे कर यसपस्ट हो रहा था कि योग के पहले हाथ पे बांद कर सुलकते कीलो से शरीर को दाग कर बेरहमी से पीट कर हत्य की गई थी रतिक की शिलनाक्त में मूलत महारास्ट का रहने वाला था और इंदौर में रहकर ड्राइवरी करता था रतिक की पहचान प्रमोद उर्फक कमलकार मतकर निवासी ग्राम भारपाल यवतमाल महारास्ट के रूप में हुई थी मुलता मारास्ट्र कर रहने वाला मतकर इंदोर के ट्रांसपोर्ट नगर में किराय सी रेकेट टेक्सी ट्राइवरी करता था